आर्य समाज वसंत विहार ने शनिवार को आर्य समाज मंदिर वसंत विहार में 150 वा आर्य समाज स्तापना दिवस धुमदाम से मनाया यह दिवस 875 में महर्शी दयानन सरस्वती जी द्वारा आर्य समाज के स्तापना की याद में मनाया जाता है यह सो आंदुलंग के मुल सिधानतों और इसके स्ताई प्रभाव की जिवनत याद दिलाता है आर्य समाज वसंत विहार ने 150 वी आर्य समाज स्ताफना तिवस की स्मृति में शनिवार 6 अप्रेल 2026 को एक विशेश कारिक्रम नुतन वर्ष अभिनंतन सभारु का आईजन किया जो हर साल 9 अप्रेल को मना जाता है आर्य समाज वसंत विहार की अद्धिक्ष्री श्रीमती संतोष कपुर ने इस दिन के महत वपर जोर दिया उन्होंने कहा कि आर्य समाज स्ताफनाति वस स्वामी द्यानन सरस्वती जी के विजन को याद करने और वेदों में नहित आदर्शों की प्रति पुनर प्रतिवर्द्य होने के लिए मना जाता है इस पावन अवसर पर बोलती वे उपाद्यक्षिय श्री नरिंद्र स्वरुप ने उनकी भावनाव को दोराया और बतया की किस प्रकार स्वामी द्याननची की सामाजिक सुधार और आत्मनेर्परता की शिक्षाए उन्हें प्रेलित करती है आरे समाज वसंत विहार प्रभंत समिती के अन्य सदस्यों ने उत्तम मिजवान की भूमी कानिवाई श्रीमती अंचिवपुरी, श्रीमती कुसुम दुकल, श्रीमती सुनिता नयर, डॉक्टर सुधानशु कंसल, श्रीमती प्रियासुरी, श्रीमती पुजा कपुर, श्री पग्दिवान और श्री विनोद कुमार पांटे ने इस अउसर को और भी याद कर बना दिया। पांटर है, एक छोटा सा स्कूल है, एक बड़ा स्कूल है, जो सारा आरिया समाज की सिधानतों पे ही चल रहे हैं, ताकि महारिशी दियानन्द ने जो मार्ग दिये हैं, वो लोगों उन्हें समझ सके, जो आरिया समाज ने जो हमें बताया है, कि वे सच्चाई की राह पे चलो वो मेसेज हम बच्चों तक भी पहुंचाना चाहते हैं और खास कर आज जब आर्या समाज का डेट समाज साल शुरू हुआ है यह 150 वर्ष जो हुए है एक बहुती ऐस्पिशिस मोमेंट है समाज के लिए यह एक ऐसा मोमेंट है जहां पर हम चाहते हैं कि वर्देश के यूट जाने की समाज के पीछे कौन थे द्यानन सरस्वती के बारे में जाने उनके संगर्ष के बारे में जाने कैसे उन्होंने वेदों का प्रचार किया किस तरीके से हमें हमारी संस्कृती के बारे में बताया यह बहुत ज़रूरी है आज के समय में क्योंकि भारत आगे बढ़ रहा है पर भारत को आगे बढ़ने के लिए अपनी वैल्यूस पर बढ़ना बहुत जोर रही है अपनी संस्कृती पर आगे बढ़ना बहुत जोर रही है और आरे समाद से बड़ी है कोई संस्ता, मैं कहूंगा है नहीं क्योंकि एक ऐसी संस्ता है जो खासकर वेदों पे फोकस करती है वेद जो हमारे सारे रिलिजन और सारे हमारे जो भारत के डिफरेंट फिलोस्फीज हैं उनका मूल ग्यान वेदों से प्राप्त होता है तो यह बहुती बड़िया अफसर है हम सब के लिए कुछ कहेंगा जिए को पचास सुबर समाद ने मनाया है एक साथ पचास साल का हमारा यह स्थाप्ना दिफस है यह मनाया जा रहा है और रिषी दयानांजी ने शुरू किया था पंबेई से शुरू हुआ था यह और आर्य का शवद भी उन्होंने आर्य वेदों से लिया था और वेदों में आर्य का मतलब स्रेष्ठ है और आर्य समाज का बतलब है स्रेश्ट समाज, स्रेश्ट लोगों की सभा तो ये बहुत अच्छा लगा हमें, सब बहुत लोग आए, बहुत अशीरवाद मिले और बगवान करेगा कि ऐसे ही हम उन्ती के पत पर चलते रहेंगे, आर्य समाज हमेशा अमर रहेगा NBC News के लिए नई दिल्ली से बरजेश कुमार की रिपूट